आप देख रहे हैं फर्स्ट रेक समाचार पत्र का सोशल मीडिया बुलेटिन रेजिस्टेशन नमबर आर एजे एच आई एन ओवलिक दो हजार दस ओवलिक तेटीस नोसो पंद्रे हैड कांश्टे ups को बदमाश मुकेश ने मारी गोली दोनों हाथ तोडए गद दिनों जिलास्पिताल दौल पर के बंदी वाट से फरार हुए बदमाशों की तलाश में गए पुलिस के हेड कांस्टिबल को बदमाश मुकेश ठाकोरा उसकी गेंग के सदस्यों ने गोली मार दी तता लाटी डंडों से मार पीट कर गंबी रूप से कायल कर दिया है हेड कांस्टिबल के जांग में गोली लगी है और दोनों हातों में फेरेक्चर हुआ है जिसे इलाज के लिए जिला अस्टिबल धौल्पूर में बर्ती कराए गया है जानकारी के मताबिक धौल्पर जिले के कौलारी थाना इलाके की सकवारप पुलिस चौकी पर तेनाथ हेड कांस्टिबल अशुक सीन राजावत जिला अस्पताल के बंदी वाड से इलाज के दौरान फरार हुए बदमाशों के मामले की जाच कर रही है आज हेड कॉंस्टेबल राजावत को मुक्वित से सूचना मिली के फरार हुए दो बदमाश गड़ी बिंती गाउं में चुपे हुए है इस पर हेड कॉंस्टेबल राजावत कॉंस्टेबल मुरारी यादब के साथ बाइक से बदमाशों की रेकी करने मुक्विर के बताय स्थान पर पहुँचे जहां इनामी बदमाश मुकेश ठागुर भी मौजूद था जिसने अपने सातियों के साथ हेड कॉंस्टिबल अशोक राजयावत को जांग में गोली मार दी तदा लाठी डंडों से दोनों हाथ तोड़ दी गटना के बाद गायल को इलाज के लिए जिला अस्पताल दौलपर में बर्ती कराया गया है वहीं गटना की सूचना मिलते ही एडिशनल एस्वी साहित अनने पुलिस अधिकारी अस्पताल पहुँचे और गटना गरम की जानकरी ली गटना गरम को लेकर पुलिस अधिकारी फिलाल कुछ भी कहने से बच रही है फर्स्ट ट्रेक की ख़बर का हुआ असर तमंचे बढ़ डिसको करने वाले युबक गिरफतार दौल्पर जिले की जनता के चैनल फर्स्ट ट्रेक की ख़बर का एक बार फिर हसर हुआ है फर्स्ट ट्रेक ने कल युपती संग युबक द्वारा अवैद देसी तमंचे के साथ डिसको करने की ख़बर दिखाई थी जिसके बाद सदर थाना पुलिस सरकत में आई और आरोपी को गिरफतार कर लिया है आपको बता दें कि धीमरी गाउं में एक शादी समारों के दोरान गाउं के युबक रिंकु ने स्टेज पर एक युपती संग डांस किया और इस दोरान युबक ने अवैद देसी तमंचे से एक के बाद एक कई फायर किये इस मामले को फर्स्ट रेक ने स्टनिवार के निउस बिलेटन में पिरमुकता से उजागर किया था जिसके बाद सदर थाना पुलिस धौलपर अरकत में आई और आज पचगाँ पुलिस चौकी ने कारवाई करते हुए आरोपी रिंकू और फरैनवीर पुत्र राजवीर निवासी धीमरी दौलपर को गिरफतार कर लिया है जिसके कबजे से अवैद देसी कट्टा और कार्तूस भी बरामत किया है गिरफतार आरोपी से पुलिस अन्य आरोपीयों के बारे में भी फूस्ताच कर रही है और कार्तूस दरामत किया चुका है नहर में फसल की सिचाई के लिए पानी नहीं पहुचने से किसानों में आक्रोश सेपव छेतर में नहर और माइनर सूखी पड़ी है ऐसे में किसानों को फसल सिचाई के लिए चिंता सता रही है किसान बसई नवाव इलाके में टेल तक पानी पहुचाने की मांग कर रहे हैं नहर में पानी की मांग को लेकर किसानों ने जल संसादन बिवाग के अधिकारियों के खलाब पिरदर्शन कर रोज जताया है छेतर के किसानों ने बिवाग के अधिकारियों पर अंदेकी का आरूप लगाते हुए कहा है कि हजारों भीगा फसल नहरी पानी पर ये आशरेत है इस समय खेतों में खड़ी गेहूं, सरसों, आलू, आधि फसल में सिचाई की जरूवत बनी हुई है ऐसी इस्तिती में अधिकारियों के द्वारा नहर में पानी पहुचाने को लेकर अंदेकी की जा रही है जिस से किसानों के लिए फसल सिचाई का संकट गेरा रहा है नहर अध्यच रामबीर सिंग परमार का कहना है कि किसानों की जरूवत और उनकी पीड़ा को देखते हुए शीगरी नहर में पानी पहुचाये जाएगा तता बसई नवाब इलाके में हर संबब तेल तक पानी पहुचाये जाएगा उन्होंने कहाए कि फिलहाल माकरा हेड तक पानी चल रहा है और बसई नवाब माइनर में जारोली तक पानी पहुच गया है किसानों की जरूवत के मुताबिक नहर में पानी का गेज बढ़ाकर दो दिन में छेत्र के किसानों को पर्याप्त नहर का पानी उपलब्द करवाए जाएगा ढ़ulations के ऊख़ां है prag शेत्र वासी हमारी जो पानी के लिए परेशान है करमशारियों नहर की पाणी चल पानी पीपले त बढ़े हैं कि हमारे पानी से बात की बेरी सबबस्त पर बहा के लेकि जैव सकता है अचानों भी का जो पसल तैयार कड़ी है पानी के लिए उसको पानी मिल सकते हैं इतना समय हो गए नहरों चुड़ाई है लब पंद्रे दिन हो गए अभी तो पानी नहीं आया यहां तक नहर को संबावे से देखते हुए किसानों ने तो अभी अपनी मान रखी नहीं है पर ना रखते हुए भी हमें अपना ये कर्ण को करना ही है जी ये नहर को एक तारीक के लिए हमने के रखा है एक शीन और एई येन पूरी तरह मुझ्ते हैं बसे इनवाव पर पानी चल दा है इस वसको और आज राज सेंपल ब्रांच का पानी सेंपल तकाने की संबावना है जिसको हम पूर्ण रूप बेक खिलाने का प्रयाज करेंगे और अपने सेंपल किसानों को पूर्ण रूप पर्यार की आज चौती पॉने तिती मनाई गई इस मौके पर आज उनके पैतरक गाउं गडी जाफर में इसमिर्ती स्तल पर शद्दांजली शवा का आयजन किया गया शद्दांजली सवा में शहीद को नमन करते हुए माला पहना कर पुश परपित किये गए इस मौके पर शहीद रागबिन सिंग परहार के पिता राम गोपाल परहार ने कहा कि मुझे देश के लिए नौचावर करने वाले अपने सपूत पर गर्व है शहीद की पतनी अंजना परहार ने अपने पती की शहादत पर दीप पुशलित कर माला अर्पित की बाजपा युबा मोचा धौलपूर के जिला मंतरी शिबा गोज़न ने कहा कि शहीद रागबिन सिंग परहार के बलिदान को कभी नहीं बुलाया जा सकता उनका अदम में सहास और बलिदान आने वाली पीडियों को प्रेरित करता रहेगा इस अपसर पर राष्टिय मंसूरी समाज दौलपूर के जिलाद देच सुनील मंसूरी, सौयमन सिवा टर्ष्ट राजा खिडा के बलॉक अद्यच, बोला सेन, अनिल परिहार, हाजाद मंसूरी, बिकास गोस्वामी, राजा खान सहित अन्य युबाओं ने मिलकर शहीद की स पर राष्टा को साफा बांधवा मालप डाल कर सम्मानित भी किया गया। एक बार सोरूम पर जरूर पदार हैं और पिसेज छूट का लाब उठाएं। फरनीचर पसंद आने की भी गारंटी, कोर्फोम गद्दे के डिस्क्रिविटर, कोर्फोम के गद्दे पर भी भारी दिस्काउंट, कोई भी पुराने गद्दे लाओ और नए गद्दे ले जा जार साथ। प्रतिशत दिलाई नौकरी, छात्रों को नौकरी दिलाकर उनका शानदार करियर बनाना संस्थान का मुख्य उद्देश्य, हमारे छात, फैमोन, रैडिसन ब्लू, रामडा होटेल, साया जी, ITC फॉर्चियून, सामोध ग्रूप सहित, अन्य फाइव स्टार होटेल में फॉर्पूर राजिस्थां 9165741677 बसेडी वा बाड़ी की सौमबार को तीन गंटे बंद रहेगी बिजली कल सौमबार को 132 केवी GSS बसेडी पर रखरका कार होने के कारण 33 केवी फीडर बाड़ी वा बसेडी की बिद्दुत आपूर्थी बादित रहेगी बिद्दुत दिंगम के कारवाग सहेक अवियंता 132 केवी GSS बसेडी ने बताये के मरमत कार के चलते सौमबार दस वजे से एक वजे तक बसेडी वा बाड़ी की बिद्दुत आपूर्थी बंद रहेगी जिला कलेक्टर ने निवास पर किया मद्दाता जागरुकता अवियान के पोश्टर का बिमोचन बिप्र फाउंडिशन योवा मंच धौलपर द्वारा चलाई जा रहें मद्दाता जागरुकता अवियान के पोश्टर का बिमोचन जिला कलेक्टर आरकेज जैसवाल ने अपने निवास पर किया बिप्र फाउंडिशन द्वारा निकाई चुनाब के दोरान ज्यादा से ज्यादा मद्दाता अपने अमदा दिकार का प्रियोग कर सकें इसके लिए सुनियो जित मद्दाता सिक्षा जागरुकता एवं निर्वाचक सहबागिता कारिकरम चलाई जा रहे हैं इसी के द्रेश्टिगट जिला कलेक्टर ने मद्दाता पोश्टर का विमोचन किया इन पोश्टरों को साभजने के स्थानों पर लगाये जाएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा मद्दाता जागरुक हो सकें विप्र फाउंडेशन युबा मंच के प्रिदेश उपाद्यच अंकित श्यर्मा ने बताया कि विप्र फाउंडेशन शहर निकाय चुनाब में कोवेड-19 की गाइडलाइन का विश्यच ध्यान रखते हुए अधिक से अधिक मद्दान करें युबा जिलाद्यच विप्र संजीब ने बताया कि आगामी 11 दिसंबर को निकाय चुनाबों में मद्दाताओं की शत्प्यति शत्भागिदारी सुनिशित करने के लिए विप्र फाउंडेशन युबा मंच द्वारा जागरुकता अवियान चलाए जारा है इस दोरान विवेक शर्मा, रामनरेश पचोरी, अविशेक दुबे आद पदादिकारी मौजूद रहे राश्टिय जन सेबा संग धौलपुर के कारेयले पहुई कोर कमेटी की बैटक राश्टिय जन सेवा संग धौलपुर की कोर कमेंटी के पदादिकारियों की बैटक का आईजन कारेले पर संग के सनक चकबा पूर्व कोशा दिकारी स्रीनिवाश शर्मा की अद्यस्ता में किया गया बैटक में संग के पदादिकारियों द्वारा धौलपुर नगर परश्यत चुनाफ 2020 पर विचार विवश करते हुए द्वार धौलपुर शेर के वार्डों से निर्दली प्रित्याशियों द्वारा राष्टिय जन्सेवा संग से समर्थन के लिए प्राप्त आविदनों पर गेहनता से मंतन किया जिसके बाद संग ने वार्ड नमबर 38 से जिलाद दिच योगिश त्यागी को वार्ड 28 से संग क कोशा द्यच रिते शक्सेना को राष्टिय जन्सेवा संग द्वारा समर्थन दिया है इस अपसर पर संग के महासचे निशान्त ठाकुर ने बताया कि दौलपुर नगर परश्यद में अभी तक कई बार कांग्रेस का बोड़ रहा है और कई बीजेबी का बोड़ रहा है ल बैटक में संग के सहियोजक महिंदर दुवे सह सहियोजक दीरत शर्मा बिदी सलाकार एड़वोकिट अमित मिश्रा संतोष मिश्रा कुणाल शर्मा आकाश शक्त सेना अनूप्स शर्मा बौवी मिश्रा आध्य उपस्थित रहे धौल्प जिले के मनिया कस्वा निवासी तैसिल्डार अलका कस्वा शर्मा के पिता डौक्टर दिनेचंच शिर्मा शर्मा का आकस्मिक निदन हो गया है वे करीब 65 वर्स के थे और पिछले कुछ समय से अस्वास्त चल रहे थे जिनका अंतिम संसकार मनिया में किया गया तीये की बैटक 30 नौंबर सौंबार को दुफैर 2 बजे से शाम 5 बजे तक निज निवास मनिया पर होगी कोरोना संक्रमन को देखते हुए लोग अपने निवास से फौन के माध्यम से भी शोक संबेदना व्यक्त कर सकती है आपको बता दें कि अलका स्रीवस्तव फिलाल बत्वोजले के रोबास की तैसिलदार है मचकुन रोड पा चंबल की पाइपलाइन फटने से 10 लाख लीटर से अधिक पानी हुआ बरवाद दौलपुर से भरतपुर के लिए जाने वाली चंबल नदी के पानी की पाइपलाइन बीती रात को मचकुन रोड पा इस्तित आई-टी-आई के पास अचानक फट गई केतों में भर गया इसके अलावा मचकुन रोड पर बना फुटपाद भी पानी के तेज भाब को जहल नहीं पाया और फुटपाद में लगी इंटे निकल गई पानी की स्पीट को देखकर एक बार गी तो मौके पर लोगों का जमावला लग गया वहीं लोगों ने इसकी मौके पर पहुंचे तता पाइपलाइन को ठीक करने में जुड़ गए जिन्होंने आज दुफएर में पाइपलाइन को ठीक कर सप्लाई सोचारू किये अब घर और सड़क बनाना हुआ आसान वह भी 25% रोपए एवं समय की बचत के साथ क्योंकि धौलपुर में पहली बार शुरू हो गया है अंतर राष्टिय इसतर का केला देवी रेडी में एवं फ्लाई एस बिक्ट्स तता इंटर लौकिंग टाइल्स के निर्माता धौलपुर जिले में 50 से 60 किलो मीटर तक कंक्रीट करने की फूड बिवस्ता सभी प्रकार की ग्रेड तक आटोमेटिक कंट्र कंट्रोल से एक जैसी क्वालिटी कच्चे माल की ना के बराबर बरवादी मकान और सडक के निर्मार के समय अत्रिक्त जगे की आवश्यक्ता नहीं लाने वह ले जाने में 10 परसेट तक सीमेंट की बचत साइट पर बिजली वे लेबर की निगरानी की भी जरूरत नहोंने की कारण समय और पैसों की भारी बचत पता केला देवी रेडी मिक्स एफ 325 रीको इंड इस्तीज एरिया धौलपूर प्रोपराइटर मनीश कुमार सिंगल मोबाल नंबर 9549-891824 अब आप अपने दोलपूर में ही खरी सकते हैं सस्ते दाम में मन पसंद अच्छा और टिकाव फनिचर वेवी आगरा की कीमत में अब आगया है आपके दोलपूर में फनिचर का बिसाल सोरू जो देगा आपकी लाडली बिटिया को बिभा में मजबूत मॉडन एबं फैंसी आकरसक फनिचर वेवी आपकी पसंद के डिजाइन में त्यार करके हमारे यहां सागबान, सीसम, साल एबं अन्य कीमती लकडी से फनिचर त्यार किया जाता है इसलिए मजबूत सुंदर टिकाव और आकरसक फनिचर लेने के लिए एक बार सेवा का मौका अवस्च्छे दें पता ब्रज मादव फनिचर हाउस उम्वेदी नगर कालिमाई रोड राजाखेडा बाईपास दोलपूर हमारे यहां फनिचर को घर तक पहुचाने की भी सुबिदा उपलब्द है एक बार जरूर पधार है पंडित दावदयाल सास्त्री वा गोविल्थ सर्मा पहड़ी व करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं